नमस्कार दोस्तों, नॉलेज ए टू जेड में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आरपीएससी की आज की सबसे बड़ी न्यूज़ है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ क्या न्यूज़ है। आरएस मुख्य परीक्षा 2018 की तारीख पर फैसला कल संभव। तेईस व चौबीस दिसंबर को ली जाने वाली मुख्य परीक्षा विस्तारित परिणाम में शामिल हुए सात हज़ार एक सौ पैंतालीस अभ्यर्थी इसके आगे खिसकाने की मांग कर रहे हैं। अजमेर। राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा तेईस व चौबीस दिसंबर को ली जाने वाली आरएस मुख्य परीक्षा 2018 तय समय पर होगी या आगे खिसकेगी, इसके बारे में संभवतः सोमवार को फैसला हो जाएगा। आयोग द्वारा गठित तीन सदस्यीय कमेटी सोमवार को चर्चा कर अपना पक्ष रखेगी। इसके बाद आयोग दीपक उत्प्रेती इस पर अपना अंतिम निर्णय जारी करेंगे। आयोग ने राजस्थान हाईकोर्ट के आदेश की अनुपालना में 13 दिसंबर को आरएस प्रारंभिक परीक्षा 2018 का परिणाम विस्तारित कर ओबीसी व एमबीसी के सात हज़ार एक सौ पैंतालीस अभ्यर्थियों को मुख्य परीक्षा में शामिल किया। इन अभ्यर्थियों की परिणाम विस्तारित होने से पूर्व से ही मांग चली आ रही है कि आयोग उन्हें तैयारी के लिए प्राप्त समय दे। कारण प्रारंभिक परीक्षा का मूल परिणाम तेईस अक्टूबर को घोषित किया गया था। इस मूल परिणाम में पंद्रह हज़ार से अधिक अभ्यर्थी सफल घोषित किए गए थे। इन सभी को मुख्य परीक्षा की तैयारी के लिए ढाई महीने से अधिक का समय मिल गया, जबकि विस्तृत परिणाम में शामिल होने वाले सात हज़ार एक सौ पैंतालीस अभ्यर्थियों को मात्र एक सप्ताह का समय मिल रहा है। इस अवधि में वे मुख्य परीक्षा की तैयारी कैसे करेंगे? मुख्य परीक्षा को आगे खिसवाने खिसकवाने की मांग को लेकर अभ्यर्थियों को दो बार आयोग पहुंचकर ज्ञापन दे चुके हैं। मामले के राजनीतिक रंग लेने से आयोग प्रशासन भी इस मामले को गंभीरता से लेने पर विवश हुआ। तो दोस्तों, ये थी आज की लेटेस्ट न्यूज़। मंडे को पता चल जाएगा इसके बारे में कि आगे खिसकेगी या नहीं खिसकेगी।